नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका EduTap Himachal Pradesh YouTube channel पर। A very happy new year to all of you. मैं उम्मीद करता हूं कि अब हमारा जो एक छोटी सी हमारी विंटर ब्रेक हम कह सकते हैं वो ख़त्म है। तो चलिए एक जनवरी से लेके तीन जनवरी तक की जो भी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है अभी तक की हमें जो कवर करनी है उनको आज हम कवर करते हैं। उससे पहले एक क्विक रिविजन है हमारी पिछली वीडियो की। तो सी डी एस ओ ने ऑथराइज कर दी है कॉर्बीवैक्स और कोवोवैक्स को, राइट। इसके साथ एक एंटीवायरल पिल है मोलनुपिराविर जिसको कि ऑथराइज कर दिया गया है for emergency use against COVID nineteen, right. National rural livelihoods mission के अंडर को लॉन्च किया, sorry ministry of rural development में इन 2011। पदरी जोत एक बोन ऑफ कंटेंशन है। बोन ऑफ कंटेंशन मतलब एक डिस्प्यूट है दोनों के बीच में, हिमाचल और जम्मू के बीच, राइट। तो याद रखेंगे इस पॉइंट को। Last next Atal mission for rejuvenation जिसको हम अमृत स्कीम बोलते हैं, ये लॉन्च हुई थी 2015 में under ministry of housing and urban affairs. अब देखिए इन स्कीम्स को यहाँ पे डिस्कस करने का क्या रीज़न है, ये हमारे Current affairs की पार्ट होती हैं। And according to our P Y Qs analysis हमने देखा है कि यूजुअली क्या होता है, कोई भी जो भी न्यूज़ रिसेंटली कवर की जाती है इंपॉर्टेंट न्यूज़पेपर्स के थ्रू, उनसे रिलेटेड जो भी हमारी स्कीम्स रिपोर्ट्स होती हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट बन जाती हैं, इसलिए हमने इन दोनों न्यूज़ को और इनसे रिलेटेड स्कीम्स को कवर किया, राइट। लास्टली विक्रम मिश्री को अपॉइंट किया गया है as deputy national security adviser, deputy N S A, right. तो ये हमारी पिछली वीडियो की पांच इंपॉर्टेंट न्यूज़ थी जो हमने कवर करी, इनके रिवीजन हमने अभी करी है। तो अब शुरू करें आज का पहला क्वेश्चन। ये है हमारी पिछली वीडियो का होमवर्क क्वेश्चन जो कि था the central government has declared which of the following products as a commodity in December 2021। तो दिसंबर 2021 में इनमें से किसको एक एसेंशियल कमोडिटी बनाया गया? The right answer is soy meal, right. Aakriti Sharma, Akshay Kumar और नेहा शर्मा एकदम सही जवाब दे रहे हैं, इनकी अच्छी खासी स्ट्रीक चल रही है एक सही जवाब देने की, ठीक है। तो सोय मील को रिसेंटली एक एसेंशियल कमोडिटी डिक्लेयर कर दिया गया है। उसका रीज़न क्या है, देखिए बहुत ज़्यादा सडन सर्ज इन प्राइस हो रहा था ऑफ सोय मील, जिस कारण से इसको एक एसेंशियल कमोडिटी घोषित किया गया है under the essential commodities act of 1955। तो इसको एसेंशियल कमोडिटी डिक्लेयर करने से होगा क्या, एक लिमिट बन जाएगी कि कोई भी डिस्ट्रीब्यूटर, कोई भी ऐसा व्यक्ति जो कि इसको होल्डिंग कैपेसिटी रख सकता है सोया मील की, वो एक लिमिटेड अमाउंट तक ही रख पाएगा। तो उससे होगा क्या कि अगर मान लो एक डिमांड हाई जा रही है प्रोडक्ट की, बट सप्लाई में शॉर्टेज नहीं है, प्रोडक्शन में शॉर्टेज नहीं है, बट सप्लाई नीचे गिर रही है ड्यू टू एक्सेसिव स्टोरेज, ठीक है। तो एक्सेसिव स्टोरेज जब होगी तो उसकी क्या होगी, सप्लाई कम हो जाएगी मार्केट में, तो उस कारण से प्राइस बढ़ने लगेगा। तो अब हमने एक्सेसिव स्टोरेज को ही बंद कर दिया तो अपने आप डिमांड के साथ सप्लाई भी आ जाएगी, तो जिससे कि प्राइस जो है कम हो सकता है। सोया मील कहाँ से आता है? क्रश्ड सोयाबीन से आता है एंड मोस्टली यूज होता है पोल्ट्री फीड फील्ड में। इंडिया की सोया मील बहुत हाई डिमांड में रहती है because it is produced from non genetically modified sources. ठीक है, तो यहाँ पे थोड़ा सा हम देखते हैं traders and trading companies can hold up to 160 tons of soy meal with the defined declaration storage location. मतलब उनको बताना पड़ेगा कि उन्होंने कहाँ पे स्टोर करके रखा है और एक लिमिट रख दिया है 160 टन तक की। ये लिमिट्स इंपोज्ड हैं 30 जून 2022 तक। ठीक है, 60% ज़्यादा इंक्रीज हुआ है रिसेंटली, अभी हमने डिस्कस किया है, ठीक है, प्राइस का। और ये सोपा जो है हमारी सोयाबीन प्रोसेसर्स एसोसिएशन का कहना है कि it is not in the hands of processors and it is not because of anything done by processing industry. It has already flagged the issue of hoarding and undue speculation of soybean futures. ठीक है, तो यही न्यूज़ है हमारी। तो चलें अगले हमारे आज के पहले क्वेश्चन की तरफ। Which state, which of the following states stood first in the list of highest number of open defecation free villages? News पढ़िए जरा क्वेश्चन को अच्छे से। Which of the following states stood first in the list of highest number of ODF free villages? The options are Kerala, Tamil Nadu, Telangana और Gujarat. The right answer, come on guys, plus 2 marks for every right answer and minus 0.66 marks for every wrong answer. The right answer is Telangana. ठीक है, तो एज सच कोई ऑफिशियल रिपोर्ट अभी अवेलेबल नहीं है इंटरनेट पर, बट ये आर्टिकल कवर हुआ है 2 जनवरी को बाय द हिंदू। ठीक है, तो बहुत ही क्रेडिबल सोर्स है ये, तो इसको हम बिल्कुल कवर करेंगे। कोई ऑफिशियल रिपोर्ट का लिंक अगर मुझे मिलेगा तो मैं श्योर आपसे जल्द ही शेयर करूंगा। For now I could not find a link from PIB और from any official website of Swachh Bharat Mission. तो अभी के लिए द हिंदू ही सोर्स है इस न्यूज़ का। तो जो जो वहाँ पे मेंशन था वो मैं आपसे डिस्कस कर लेता हूँ। क्या है, 13,737 out of 14,200 villages in the in Telangana state are open defecation free plus list. ठीक है, तो हमारी एक ओपन डेफिकेशन फ्री लिस्ट है, एक open defecation free plus list है और एक open defecation free plus plus list है। तो यहाँ पे प्लस की बात हो रही है। तो 96.74% of villages in Telangana are under this category. तो ये बहुत ही अच्छा नंबर है, बहुत ही अच्छी एक हम कह सकते हैं प्रोग्रेस है। इसके बाद जो आता है तमिलनाडु आता है, राइट, और उसके बाद आता है कर्नाटका और सेवनटीन्थ पोजीशन पर है गुजरात। ठीक है, तो ये न्यूज़ है हमारी। स्टेट गवर्नमेंट जो है तेलंगाना की, उसने दो बहुत ही अच्छे इनिशिएटिव्स लॉन्च किए थे in order to achieve this kind of targets, you know. तो उनके एक थी न्यू तेलंगाना पंचायती राज एक्ट और और दूसरा था पले प्रगति प्रोग्राम। तो पले प्रगति प्रोग्राम जो है ये क्लीनलीनेस की तरफ बहुत ज़्यादा हम कहेंगे कि ध्यान था इसका, इस प्रोग्राम का, तो जिस कारण से स्टेट का कहना है कि हमने ये अचीव किया है, राइट।
तो चलें फिर अगले क्वेश्चन की तरफ। Which of the following countries is the largest producer of natural gas to Europe? तो यूरोप में नेचुरल गैस कौन सबसे ज़्यादा प्रोवाइड करता है, इसको हम क्यों कवर कर रहे हैं अभी बताएंगे। तो ऑप्शंस क्या है, नॉर्वे, टर्की, नीदरलैंड्स या Russia. The right answer is Russia, ठीक है। तो दोस्तों नॉर्ड स्ट्रीम टू करके एक नेचुरल गैस पाइपलाइन है जो कि रशिया ने कहा है कि अब फुली फंक्शनल है एंड यूरोप को वो नेचुरल गैस प्रोवाइड कर सकती है। अगर आप इंटरनेट पर सर्च करेंगे regarding Europe's natural gas crisis तो आपको पता चलेगा कि बहुत बड़ा एक क्राइसिस चल रहा है यूरोप के अंदर एनर्जी को लेके, and Russia has become its primary source of natural gas in the country, ठीक है। तो इसी के साथ अगर कहीं पे भी नॉर्ड टू स्ट्रीम आता है दिमाग में, ठीक है, तो आपको ध्यान रखना है कि रशिया प्रोवाइड कर रहा है नेचुरल गैस टू यूरोप। इस पूरे क्राइसिस के बारे में आप थोड़ा सा पढ़ के मेरे को नीचे कमेंट सेक्शन में बताइए। In the next video we can discuss this if you are willing to do so, right. तो क्या है न्यूज़, क्या है? The launch of Nord Stream two pipeline will lower gas prices on the spot in the market. Obviously अगर सडनली नेचुरल गैस की uh, हम सप्लाई बढ़ा देंगे तो ऑब्वियसली प्राइसेस कम हो जाएंगे, राइट। बहुत बढ़िया कि पाइपलाइन है one two three four kilometre line, याद रखना बहुत ईजिली, इसलिए यहाँ पे ऐड कर दिया है, ठीक है। और जर्म थ्रू जर्मनी ये यहाँ पे प्रोवाइड होगा in the Europe region, right. तो अगर आपको इस पर एक डेडिकेटेड वीडियो चाहिए इस टॉपिक पर, आप प्लीज़ हमें बता सकते हैं नीचे कमेंट सेक्शन के अंदर। एक dedicated video on Europe's gas crisis will be live on our channel then, right? So moving on to next question. Recently the Indian Army has established the quantum lab and artificial intelligence centers in which state? तो क्या ऑप्शंस हैं, ओडिशा, महाराष्ट्र, जम्मू एंड कश्मीर या मध्य प्रदेश। तो दोस्तों आज का मैं जानता हूँ सेशन की स्पीड थोड़ी ज़्यादा है क्योंकि हमें एक से ज़्यादा दिन का थोड़ा सा कवर करना है, तो इसी के लिए the option the right answer for this is Madhya Pradesh, ठीक है। तो सेंटर ने एस्टैब्लिश करी है quantum lab and artificial intelligence centre. कहाँ पे क्या है? Military college of tele telecommunication engineering in Mhow, Madhya Pradesh, ठीक है। तो देखिए दो बातें इसमें से बहुत ज़्यादा ध्यान रखने वाली हैं। डेवलप करवाया गया है with support from National Security Council secretariat, ठीक है। इस पॉइंट को भी एक सेकंड के लिए साइड पर रखिए। जो मेन पॉइंट है ना इस न्यूज़ में से याद रखने वाला वो है साइबर वॉरफेयर। तो जैसा कि हम जानते हैं आर्मी, एयरफोर्स, ठीक है, और नेक्स्ट क्या है हमारी नेवी। तो हमने अभी रिसेंटली न्यूज़ में पढ़ा है कि हम एक तीनों का थिएटर फोर्स बनाना चाहते हैं जिसमें कि तीनों की इंटीग्रेशन एक साथ हो सके, राइट। तो दोस्तों जो साइबर वॉरफेयर है ना वो इसी चीज़ का एक हम कह सकते हैं कि एक बड़ा रूप है, जो कि ये कहता है कि जो नेक्स्ट वॉर्स होंगी वो on the basis of your cyber capabilities होंगी, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और ऐसे साइबर अटैक्स जो कि होंगे वो एक नेक्स्ट वॉर का पार्ट होंगे।
तो उस चीज़ के लिए रेडी रहने के लिए क्वांटम लैब और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सेंटर जो कि रिसर्च एंड डेवलपमेंट करेगा to prepare army with the next gen of warfare that is cyber warfare, ये इसका मेन एम है, ठीक है। तो याद रखेंगे इस चीज़ को, इसीलिए ये बहुत इंपॉर्टेंट भी है एंड पीवाईक्यूज में हमने देखा है कि ऐसे क्वेश्चंस पूछे भी जाते हैं। So moving on to next question, which of the following nations is not a member of New Development Bank? तो न्यू डेवलपमेंट बैंक का इनमें से कौन सा देश सदस्य नहीं है? क्या ऑप्शन है United Arab Emirates, Bangladesh, Egypt या फिर श्रीलंका। तो इसमें से कौन सा देश न्यू डेवलपमेंट बैंक का हिस्सा नहीं है? The right answer is Sri Lanka, ठीक है। तो न्यूज़ क्या है? न्यूज़ ये है कि रिसेंटली इजिप्ट मेंबर बन गया है हमारे न्यू डेवलपमेंट बैंक का, ठीक है। तो इजिप्ट एक मेंबर बना भी रिसेंटली, ठीक है। इससे पहले कौन कौन मेंबर्स हैं इनके? Bangladesh, United Arab Emirates and Uruguay. तो ये जो तीन देश हैं ये रिसेंटली सितंबर में इसके मेंबर बने, ठीक है। और इससे पहले फाउंडिंग मेंबर्स कौन है? ब्रिक्स नेशन जो है, Brazil, Russia, India, China and South Africa. These are the founding nations of New Development Bank and they founded this bank in 2014, ठीक है। इसका हेडक्वार्टर्स कहाँ पे है? शंघाई, चाइना में। तो ब्रिक्स जो है एक फाइव लार्जेस्ट डेवलपमेंट कंट्रीज का आ, हमारा एक मेल है। तो उन पांचों ने मिलके न्यू डेवलपमेंट बैंक लाए थे और इनके साथ अब four new members have been added. तो इनके नाम आपको याद रखने ज़रूरी हैं, Bangladesh, United Arab Emirates, Uruguay and now Egypt, ठीक है। तो ये न्यूज़ है। चलें अगले क्वेश्चन की तरफ। Which of the following companies operates heli taxi service between Chandigarh and Shimla? तो बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, जानता हूं मैं, बट इसको इसको कवर करने का एक इंपॉर्टेंस है, मैं आपको भी बताता हूँ। Himalayan helicopter services, Air India, Pawan Hans या नन ऑफ the above. आपको पता ही होगा इसका सही जवाब, मैं आपसे इतना तो एक्सपेक्ट कर ही रहा हूँ, तो सही जवाब जो है वो इसका पवन हंस, ठीक है। तो पवन हंस आपको ध्यान में रखना है कि देखिए पवन हंस जो है वो एक हेलीकॉप्टर सर्विस है जो कि हिमाचल प्रदेश में यूज़ होती है। हमें पता है जम्मू कटरा जो वैष्णो देवी का मार्ग है वहाँ पे भी पवन हंस के हेलीकॉप्टर्स यूज़ होते हैं, ठीक है। रिसेंटली पवन हंस को और हेली टैक्सी सर्विसेज प्रोवाइड करने का काम दिया गया था चंडीगढ़ और हिमाचल के बीच। तो कौन कौन से रूट्स हैं? चंडीगढ़, शिमला, मंडी, कुल्लू और धर्मशाला। तो ये मेन रूट्स हैं जहां पर कि ये हेली टैक्सी सर्विस चलती है, ठीक है। तो अभी रिसेंटली पवन हंस ने कहा है कि हम शिमला धर्मशाला वाले रूट का फेयर कम करेंगे। तो देखिए इसका रीज़न क्या है, टूरिज्म कैसे बढ़ेगा अगर हम कुछ ऐसी सर्विसेज प्रोवाइड करेंगे जो कि बाहर जगहों पे नहीं मिलती हैं। तो हेली टैक्सी एक ऐसी सर्विस है जो कि बहुत ही हम कह सकते हैं कि न्यू और इवॉल्विंग चीज़ है, ठीक है। तो उसका फेयर कम करने से क्या होगा, और लोग ज़्यादा चाहेंगे कि हम भी हेलीकॉप्टर की राइड करें। फेयर कम करने से जब लोग और लोग चाहेंगे कि हम हेलीकॉप्टर की राइड करें तो टूरिज्म बढ़ेगा, टूरिज्म बढ़ेगा फिर तो हम जानते हैं कि एक सर्कल स्टार्ट होता है जहाँ भाई एम्प्लॉयमेंट स्टार्ट होती है, स्टेट का रेवेन्यू बढ़ता है और ये एक बहुत ही अच्छी चीज़ मानी जाती है, ठीक है।
तो ये रीज़न है मेनली कि हेली टैक्सी सर्विस का फेयर कम करने के लिए पवन हंस ने कहा है कि हम कर देंगे टू हिमाचल प्रदेश गवर्नमेंट। तो याद रखना है पवन हंस प्रोवाइड करता है क्या, heli taxi service between Shimla, Dharamshala, Mandi, Kullu and Chandigarh, right. तो इसके साथ कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ हैं दोस्तों जो कि some are related to Himachal Pradesh and कुछ जनरल न्यूज़ हैं, तो इनको भी कवर करना मेरे को लगा कि इंपॉर्टेंट है, तो इनको हम क्विकली जितना गो थ्रू कर सकते हैं हम करते हैं, ठीक है। तो ministry of agriculture and rural development ने कहा है कि एक इंटीग्रेटेड फार्मिंग मॉडल लाना चाहिए हिमाचल प्रदेश के अंदर। तो इंटीग्रेटेड फार्मल, फार्मिंग मॉडल क्या कहता है, वो ये कहता है कि हमारे पास जो जो रिसोर्सेज अवेलेबल हैं हम उसी के थ्रू अपनी फार्मिंग को करें, ठीक है। इंटीग्रेटेड, अगर मैं इसको एक लैंग्वेज में कहूँ तो ये कहेंगे कि integrated farming, farming system is an independent interrelated of an interlocking production system. मतलब हम खुद के ऊपर डिपेंडेंट हैं, अपनी चीज़ों के साथ ही, मतलब एक चीज़ से दूसरी चीज़ रिलेटेड है और वहीं तक हम सीमित हैं। एंड इंटरलॉकिंग मतलब वही चीज़ कि हम अपने खुद के सिस्टम के अंदर ही अपने आप को यूज़, प्रोसेसेस को यूज़ कर रहे हैं, राइट। बहुत कम क्रॉप्स होते हैं, एनिमल्स होते हैं और रिलेटेड सब्सिडरी एंटरप्राइजेज होती हैं, ताकि जो भी हमारे आसपास की, अ, अवेलेबल न्यूट्रिएंट्स, अवेलेबल रिसोर्सेज हैं, हम उनकी मैक्सिमम यूटिलाइजेशन कर सकें। इससे मिनिमम नेगेटिव इफेक्ट होता है ऑन दी एनवायरनमेंट। क्यों? क्योंकि हम जो भी रिसोर्सेज यूज़ करेंगे वो हमारे वहाँ पर यू, अ, यूटिलाइजेशन के लिए अवेलेबल हमारे खुद के रीजन के अंदर ही होंगे, राइट। तो ये कहने का रीज़न क्या था कि 80% जो भी सीड्स हैं हमारे हिमाचल प्रदेश में, दे आर, अ, मतलब वो बाहर दूसरे स्टेट से मंगवाए जाते हैं। तो इसी के लिए हमारे minister of agriculture and rural development ने कहा है साइंटिस्ट्स को कि एक integrated farming model Himachal Pradesh के लिए डेवलप करना चाहिए, right. 80% of the seeds in the state are brought from other states of the country, right. तो ये एक बहुत बड़ा रीज़न है कि मिनिस्टर का कहना है कि हमें इंटीग्रेटेड फार्मिंग मॉडल को लाना चाहिए, राइट। नेक्स्ट, मन्नत बयाल जो कि चंबा से हैं, इन्होंने गोल्ड मेडल जीता है नेशनल टाइक्वांडो कंपटीशन, कहाँ पर? उत्तराखंड में। तो उत्तराखंड में ये कंपटीशन अभी हुआ था, तो वहाँ पे याद रखना है मन्नत बयाल को गोल्ड मेडल मिला है किसमें? नेशनल टाइक्वांडो कंपटीशन के अंदर, राइट। सो ये कहाँ से बिलोंग करते हैं? चंबा से, right. So moving on to next question, next news. Chamomile एक बहुत ही, uh, मतलब कैमोमाइल फार्मिंग स्टार्ट हुई है धर्मशाला के अंदर और बहुत वुमेन ने इसको बढ़ाया है। इसका रीज़न क्या है? देखिए, सबसे पहली चीज़ तो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ जो याद रखने वाली है, chamomile plants keep giving flower every 3 months. तो हर 3 महीने के बाद कैमोमाइल के फूल उगने शुरू हो जाते हैं। कैमोमाइल यूज़ कहाँ पे होता है? एक पॉपुलर टी फ्लेवर है कैमोमाइल, ठीक है। कैमोमाइल टी यूजुअली रात के समय पी जाती है टू रिड्यूस स्ट्रेस, राइट। तो बहुत ही सिंपल सा फ्लेवर होता है इसका, बट इसके जो बेनिफिट्स हैं to farmers they can be huge. How? हर 3 महीने में फ्लावर्स उग सकते हैं इसके, 2.5 लाख पर हेक्टेयर की इनकम जनरेट की जा सकती है थ्रू कैमोमाइल, अ, प्लांटेशन, ऐसा कहना है मिनिस्ट्री का, राइट।
रूरल डेवलपमेंट ने कहा है 55,000 पर कनाल की असिस्टेंस भी प्रोवाइड की जाएगी under the MNREGA scheme to the producers of chamomile flowers, right. तो अगला हमारा आज का लास्ट न्यूज़ है कि दो नई स्पीशीज ऑफ प्लांट्स ढूंढी गई हैं जिनका कि नाम यहाँ पर मेंशन्ड है, but they have been christened. Christian मतलब एक इनफॉर्मल हम निकनेम, हमने भी निकनेम दिया है इन दो स्पीशीज को, ऑफिशियली अभी तक कोई नाम डिक्लेयर नहीं किया गया है। ये कहाँ पे मिली है ये याद रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो ये थिरुवनंतपुरम और वयानाद, वयानाद डिस्ट्रिक्ट्स में मिली हैं, ठीक है। इन दो स्पीशीज़ को अभी तक फिम्ब्रिस्टिलिस सुनीली एंड नियोनोटिस प्रभुई नाम दिया गया है, जो कि इनको ढूँढने वाले लोगों के बिहाफ पे उन्हीं के लिए, उन्हीं के नाम पर इसको, इनको नाम दिया गया है। They have been christened the name, याद रखिएगा क्रिश्चियन होता है कि इनफॉर्मल एक अभी निकनेम दिया है इनको, राइट। तो ये न्यूज़ है, याद रखेंगे कहाँ पे मिले हैं, वेस्टर्न घाट्स रीजन में, थिरुवनंतपुरम एंड वयानाड डिस्ट्रिक्ट्स के अंदर, ठीक है। तो आज का homework question, consider the following statements, it has consider the following statements, okay, regarding, okay I will add this in the final PPT, इसको याद रखेंगे, रिगार्डिंग पढ़े भारत प्रोग्राम, ठीक है। तो ये प्रोग्राम का नाम है। आपने मुझे बताना है कि इनमें से कौन सी स्टेटमेंट्स, आपने मुझे बताना है द राइट करेक्ट ऑप्शन क्या है और स्टेटमेंट्स क्या है। It has been launched by Ministry of Education, it has, it is a hundred day reading campaign in alignment with National Education Policy. तो किसके रिगार्डिंग बात हो रही है यहाँ पे, Padhe Bharat programme. So consider the following statements regarding Padhe Bharat programme. अब क्या दो स्टेटमेंट्स हैं, it has been launched by Ministry of Education, it is a hundred day reading campaign in alignment with National Education Policy. आपको मुझे बताना है इनमें से कौन सा ऑप्शन सही है, ठीक है। तो बहुत बहुत शुक्रिया आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ यूट्यूब चैनल को हमारे सब्सक्राइब कीजिए, एंड आपका टेलीग्राम चैनल को आप हमारे through the link in the description box below join कर सकते हैं, वहाँ पे आपको पीडीएफ मिलेगी हमारे सेशन की, राइट। और बहुत बहुत शुक्रिया आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए। किसी क्वेरी के लिए आप हमें नीचे कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं या फिर हमें मेल कर सकते हैं hello at EduTap dot co dot in. बहुत बहुत शुक्रिया। मेरा नाम है Divanshu Gupta, signing off, bye bye.